वेल्कम बैक मेरा नामे शुयब शेक और मैं आप सभी का फीड़ वाले में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ मैंने यहां रजस फिश फार्म पर राहूल भाई के साथ एक वीडियो दाला था जिसमें हम लोगों ने आपको आरे सिस्टम बताया था वीडियो देखने के बाद आप में से बहुत से लोगों ने मुझे बहुत से अलग-अलग सवाल किये अब मुझे सारे सवाल तो याद नहीं पर जितने याद है उसके बारे में मैं आप लोगों को कुछ और एक्स्टरा इंफर्मिशन देता हूँ सबसे जाद आप लोगों का सवाल था कि राहूल भाय का नंबर क्या है एक्चुली राहूल भाय का दूसरा भी एक काम है जिसमें वो बहुत बेजी रहते इसलिए वो अपना नंबर नहीं देना चाते उनका केना है कि आप लोगों उन्हें इमेल करो यहां जो इमेल आईडी आ रहा है उस पर इमेल करो उनको जब वो फ्री होंगे तो वो खुद आप लोगों से बात करेंगे चलो मैं आप लोगों को शॉट में R.A.S. सिस्टम एक बार फिर से दिखाता हूँ और दिखाते दिखाते आप लोगों के सवालों के भी जवाब देता रहूँगा टैंक्स तो आप देख सकते हो बायर फ्लॉक और R.A.S. में टैंक्स लगबख सेम ही होते हैं बहुत से लोगों ने मुझे R.A.S. के वाटर क्वालिटी के बारे में पूछा था चलो आज आपको वाटर क्वालिटी के बारे में बता देता हूँ एक्चली ये जो वीडियो है ना ये मैंने 2019 में ही रिकॉर्ड कर लिया था पर पिछले वीडियो में डाला नहीं था क्यूंकि वो वीडियो बहुत लंबा हो रहा था इसलिए वीडियो को शॉट करने के लिए कुछ चीजों को मुझे डेलिट करना पड़ा यहाँ पर हम लोग आपको टैंक्स के अंदर कैमरा दालके एक अंडर वाटर वीडियो दिखा रहे हैं इस टैंक्स में तिलापिया फिश है अभी जो टैंक्स में केमरा दाले थे उस केमरे की रिकॉर्डिंग है यह यह जो सारी क्लिपिंग्स है ना यह मैंने लास्ट येर ही रिकॉर्ड कर लिया था अभी आपके डाउट्स क्लियर करने के लिए दिखा रहा हूँ आवाज में थोड़ा सा डिस्टरबंस होगा क्योंकि उस टाइम बर्सात का मौसम था अभी यहां पर हमें राउल ब्या बताएंगे के आरेस सिस्टम में पानी की कॉलिटी कैसी होती है अभी हम पानी लेकर इसका पी एच और टीडेस चेक करते है ओके पानी लेके पहले सबसे पहले पानी की क्लेरिटी देखते हैं पानी की क्लेरिटी जैसे के मैं देख पा रहा हूँ यह पर पानी बहुत की ज्यादा क्लेर है मैं समझता हूँ के यह जैसा पीने का पानी होता है वैसे ही लग रहा है है को बीश Twitch को दीख अच आज अजिकांट परabileं के वहते है वहां जो अधर अगया धने बारिश mo 우리 कि आफ फिर रहे लुग्ष को तो अचला आपने भारिस में तो अधर का पानी लेखा उल्च टो तो अच्श को ज्यादा था अज्यां गहारइबर फ्रफ लेद यहां पर राउल भाय हमें टीडियेस चेक करके दिखा रहे हैं अभी यह जीरो पीपीम दिखा रहा है नहीं नहीं दिख रहा है थोड़ा सा इस तरफ आज ए जीरो ठीक से दिखाई तो नहीं ज़िए एक शुरी लाइट पीछे से ज्यादा आ रही है चलिए ठीक है आप जीर अजय आप यह लगा है ठीक से लाइट नहीं ही अजय थिखाई देरा है त्रफी आप टिखाई दे रहा है अभी टीडियेस कितना बता रहा है ठीक है ठीक है तृटिएट पीपीम जी और पानी का तो यह अपने कहां से पोशेश किया है मेरे ख़ल से ओनलाइन मिल जाता है तरहां पर कितने का मिलता है यह याद मिया मुझे बढ़ा हाजार के करीब रहे जाए और यह अमेजान बें मिल जाएगा ठर्टीएट टीडीए जो बता रहा था हो सकता है कि इसमें बारिश का पानी भी मिक्स हो रहा है इसलिए बता रहा है आईए अब हम लोग कि पीएश लेवल चेक करते हैं थोड़ा सा इस तरफ कीजि ऊसको टाके इहां पर ठीक से दिखाई दे सके अभी फोड़ा उस सरह ध r Eu crashed this आपम हो रहा है कहम एक है ह्जा आफट्चरफ पॉर पहरा है कि थोड़ा सा उस तरफ गुमां घर यह झा ऊपहँ भी दिखर आप दिखर 6.7 slow हो गया है भी काफी 6.7 जाके 6 इसका जेंरल रेंज कितना रहता है 6.5 के आसपास अगर होता है तो नीट्रल होता है पी एच पी जादा कम हो गया तो वह उसको एसेडिक बोलता है अच्छा और जादा हाई रहेगा तो उसको एलकेलाइन लेवल ज्यादा है ऐसे बहुत से लोगों का यह भी सवाल था कि इलेक्ट्रिक सिटी का बिल कितना आता है आरे सिस्टम के लिए बीए सवाल होता है और बाया फ्लॉक में भी यह सवाल होता है यहां आप देख सकते हो के सोलार पैनल लगाए गए हैं जिसकी वज़े से बिजली की बहुत बचचत होती है इस आरे सिस्टम के बिलकुल बाजू में ही इनका घर है इनका घर और यह सारा आरे सिस्टम इसी प अ discovery अग्यानोर हम तो यह पीन इनवेर्टर है में इनका यहां से सब होता है सब जो मैन इलेक्रेशीटी का जितना भी प्रोसेसिंग वह इसवह एंवर्टर करता है और यह बाकी जो पैनल द दिखा रहे हैं यह कपरेब्रेकर है जैसे यह सोलार पैनल्स पा बेकर है कभी एको लाइटनिंग गरता है तो वसी स्टम को हानी ना हो तो है ये प्रोटेक्टर थे सिमिलेर्ली यह जो हमारे घर पे जो फार्म के लिए जो बिजली जारी है आरे है उसका सर्कृट प्रकर ये जो आपका जो सब कुछ है है फूरा दिन में सब कुछ पूरा सोल र पर च अगर हम बैकप बढ़ाते हैं तो दिन में जितना जनेरेट होता है वो रात को स्टोर करकर हम रात को भी यूज़ कर सकते हैं तो छाह पाच घंटे ये बैकप है तो कि हमरा आरे सिस्टम जो है उसके लिए 24-hour system running चाहिए होता है तो बैक अप चाहिए चाहिए अच्छा आरे सिस्टम जैसे अगर कुछ बिजली की कुछ उन्होंने इस polyhouse के अंदर अपना एक filtration system बनाया है यहाँ पर जो filtration system है यह उन्होंने खोद R&D करके बनाया है जो ready-made systems होते हैं वो बहुत महिंगे होते हैं filtration system अलग-अलग companies के आते हैं जो 15 लाग से 40 लाग तक भी जा सकता है एक्चुली उसकी capacity और filtration speed के उपर depend करता है पर आप खोद ऐसा एक system बना सकते हो जिसमें आप second end tanks और सामान भी यूज़ कर सकते हो जिससे वो बहुत सस्ता पड़ेगा बहुत से लोग पूछते हैं कि RAS system क्या होता है RAS का मतलब होता है recirculating aquaculture system simple भाषा में बोलता हूँ ये एक ऐसा system होता है जिसमें tanks का पानी tanks के बाहर लाया जाता है और ऐसे filters से पास किया जाता है जिसकी वज़़से गंदा पानी साफ हो जाता है और फिर वही साफ पानी फिर से tanks में चला जाता है RAS system mainly इसी filtration system पे चलता है filtration system में दो चीज़े main होती है पहला होता है mechanical filtration और दूसरा होता है bio filtration Mechanical filtration का मतलब होता है कि tank से पानी आके ऐसे एक drum filter में जाता है जहाँ पर पानी से मशली की सारी गंदगी यानि की toilet वगेरा सब अलग हो जाता है उसके बाद पानी यहाँ पर साफ होने के बाद bio filtration के लिए जाता है Bio filtration की help से पानी में जो ammonia होता है उसको nitrate में convert किया जाता है Fish tank के पानी में ammonia जादा हो जाने से मशलीया मरने लगती है इसलिए ammonia को खतम करना बहुत जरूरी होता है ताकि tanks का पानी मशलीयों के लिए बिलकुल safe रहे यह जो आप some tank देख रहे हो इसमें MBBR मीडिया है इसमें bacteria बनता है जो ammonia को nitrate में convert करता है यहाँ पर जो nitrate मिल रहा है वो aquaponics के लिए बहुत काम आता है एक्वापोनिक्स क्या होता है इस पर एक detail वीडियो में बना के आप लोगों को दिखा दूँगा अभी short में बता देता हूँ कि fish farming के पानी से जो nitrate बनता है न उसके help से बिना soil के यानि बिना मटी के सबजी और fruits उगाये जाते हैं जो बहुत ही organic होते हैं जिसमें कोई chemical use नहीं किया जाता तो यहाँ पर aquaponics के help से राहुल बै ऐसे vegetables अपने घर के लिए आराम से निकाल लेते हैं यहाँ पर heterotron है जो clay से बना हुआ बायो मीडिया होता है इसमें bacteria बनता है जो पानी से ammonia लेके उसको nitrates में convert करता है जिसकी वज़ा से plants बड़ी आसानी से और बहुत fast grow होते हैं plants पानी के nitrogen को use कर लेते हैं जिसकी वज़ा से पानी मशलियों के लिए और भी ज़्यादा safe हो जाता है पानी मशलियों के लिए safe रहेगा तो मशलियां safe रहेगी मसलियां सेफ रहेगी तो क्या होगा हमारा इन्वेस्टमेंट सेफ रहेगा और हमें अच्छा प्रॉफिट होगा इसलिए मैं आप लोगों से हमेशा कहता हूँ चाहे तलाओ हो, RAS हो या बायफ लॉख हो पानी का बहुत ध्यान रखो पानी का ध्यान रखोगे तो बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा और पानी का ध्यान नहीं रखोगे तो आप लोग खुद समझदार हो RAS और एक्वापोनिक्स के अलावा यहां पर रावलबाय का एक तलाओ भी है और एक केज कल्सर सिस्टम भी है जिसकी डीटेल्स मैं अपने पुराने वीडियो में बताया था नेक्स वीडियो में RAS और बायफलोग में क्या फर्क होता है RAS में क्या एडवांडेज होते है और बायफलोग में क्या एडवांडेज होते है RAS में क्या डेज़ एडवांडेज होते है और बायफलप में क्या डिज़ एडवांडेज होते हैं इसके उपर बनाने वाला हूँ तो इस टॉपिक पर आप लोगों के कुछ सवाल हो तो मुझे नीचे कमेंट्स में बताना मैं उसको कवर करने की कोशिश करूँगा थैंक्यू तो मुझे नीचे कमेंट्स में बताना